प्रिष्ट संख्या 158 कविताएं रहेंगी तो सपने भी रहेंगे, जीने के लिए सपने सभी को आश्वासन देते हैं, भवर में जखोरे खाती नाव को जैसे तैसे उबार लेते हैं, कविताएं सपनों के संग ही जीवन के साथ हैं, कभी-कभी पाओं हैं, कभी-कभी हाथ हैं मेरा घर से उद्धृत त्रिलोचन मूल नाम वासुदेव सि जन्म सन उन्नीस सव सत्रह चिरानी पट्टी जिला सुल्तानपूर उत्तर प्रदेश प्रमुख रचिनाए धर्ती, गुलाब और बुलबुल दिगंत ताप के ताय हुए दिन शब्द उस जन्मपद का कवी हुँ अरगान तुम्हें सौफता हुँ चैती अमोला मेरा घर जीने की कला यह काव्य संकलन है देशकाल रोज नामचा काव्य और अर्थ बोध मुक्ती बोध की कविताएं यह गद्य घंड है हिंदी के अनेक कोशों के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान प्रमुख सम्मान साहित्य अकादमी शलाका सम्मान महात्मा गांधी पुरसकार उत्तरप्रदेश हिंदी साहित्य में त्रीलोचन प्रगतिशील कावयधारा के प्रमुख कवी के रूप में प्रतिश्ठित हैं। रागातमक सायम और लयातमक अनुशासन के कवी होने के साथ साथ वे बहु भाशा विग्य शास्त्री भी हैं। इसी लिए इनके नाम के साथ शास्त्री भी जुड़ गया है। लेकिन यह शास्त्रियता उनकी कविता के लिए बोज नहीं बनती। त्रिलोचन जीवन में नहित मंद लएके कवी हैं। प्रबल आवेग और त्वरा की अपेक्षा इनके यहां काफी कुछ स्थिर है। प्रिष्ट संख्या 169 इनकी भाषा छायावादी रुमानियत से मुक्त है तथा उसका ठाट ठेट गाउं की जमीन से जुड़ा हुआ है। त्रिलोचन हिंदी में सौनेट, अंग्रेजी में छंद को स्थापित करने वाले कवी के रूप में भी जाने जाते हैं। त्रिलोचन का कवी बोलचाल की भाषा को चुटिला और नाटकिय बनाकर कविताओं को नया आयाम देता है। कविता की प्रस्तुती का अंदाज कुछ ऐसा है कि वस्तु और रूप की प्रस्तुती का भेद नहीं रहता। उनका कवी इन दोनों के बीच फांक की गुंजाइश नहीं छोड़ता। चंपा काले काले अक्षर नहीं चीनती। नामक कविता धर्ती संग्रह में संकलित है। यह पलायन के लोक अनुभवों को मारमिक्ता से अभिव्यक्त करती है। कविता में अक्षरों के लिए काले काले विशेशन का प्रयोग किया गया है जो एक और शिक्षा व्यवस्था के अंतर विरोधों को उजागर करता है तो दूसरी और उस दारून यथार्थ से भी हमारा परिचय कराता है जहां आर्थिक मजबूरियों के चलते घर तूटते हैं काब्यनाई का चमपा अनजाने ही उस शोशक व्यवस्था के प्रतिपक्ष में खड़ी हो जाती है जहां भविश्य को ले कर उसके मन में अनजान खत्रा है वह कहती है कलकत्ते पर बजर गिरे कलकत्ते पर वजर गिरने की कामना जीवन के खुर दरे यथार्थ के प्रती चमपा के संघर्ष और जीवट को प्रगट करती है